तो आज के वीडियो में दोस्तों मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि आप अपना जो फ़ोनपे में कोई भी बैंक अकाउंट वगैरह ऐड करते हो तो वहां पर ये वैलिड एम एम और वाई वाई क्या होता है, ठीक है, वही मैं आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो आपने इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना है, मैं आपको अच्छी तरह से यहाँ पर समझाऊंगा ताकि आपके मन में कोई भी यहाँ पर डाउट ना रहे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो अभी दोस्तों मेरे पास एक कार्ड पड़ा हुआ है, मैं आपको पहले कार्ड दिखा देता हूँ। मैंने अभी अभी एक बैंक अकाउंट ओपन किया था ऑनलाइन एंड ये उसका कार्ड आया था और ये ए you small financial bank का कार्ड है, बहुत बढ़िया कार्ड है, रुपए का Debit Card है, लेकिन बढ़िया से चल जाता है, ठीक है। एक दिन की आपको इसमें दो लाख की ट्रांजैक्शन मिल जाती है, जो कि बड़ा अमाउंट है, इतनी तो मुझे लगता है कोई ट्रांजैक्शन बहुत कम लोग करते होंगे। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसके पीछे यहाँ पर इसके नंबर दिए गए हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर पूरा क्लियरली मेंशन नहीं होता, तो आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो वैलिड डेट लिखी होती है। बहुत सारे कार्ड्स में दिया होता है कि यहाँ पर दो दो जो होती हैं एम एम और वाई वाई लिखा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर तो एक ही दे रखा है, आपको बस जिसमें वैलिड डेट देखनी है, ठीक है, वैलिड डेट देखनी है। यहाँ पर वी ए एल आई डी लिखा होगा तो वही चीज़ आपने देखनी है। तो मैं आपको यहाँ पर एंटर करके भी दिखा देता हूँ। जब जो एम एम एफ का जो पहला अक्षर होगा मतलब कि मंथ, एम एम का मतलब होता है मंथ और वाई वाई का मतलब होता है वेयर, ठीक है। तो इसका जो जीरो टू है, जीरो टू, ये तो इसका मंथ हो गया। अभी ये कार्ड बंद किस डेट होगा, किस डेट को बंद होगा, तो वो, वो होगा टू एट, मतलब कि दो हज़ार अट्ठाईस को ये जो कार्ड है बंद हो जाएगा, ठीक है, इतनी तारीख को ये बंद हो जाएगा। तो वही इसकी जो वैलिड डेट होती है भाई, कितने तक ये वैलिड रहेगा, कितने टाइम होगा इसका कार्ड का चलने का, तो वही होती है ये M M and Y Y. तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।